Hello everyone, good morning all of you. Welcome back to my channel Exam Store. Exam store channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं UP SCHOLARSHIP से रिलेटेड। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, 26 लाख विद्यार्थियों के खाते में जल्द भेजी जाएगी छात्रवृत्ति। ये जो है आज के न्यूज़पेपर में इस आर्टिकल को दिया गया है और इसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं कि किन किन स्टेटस वालों को जो है ये छात्रवृत्ति मिलने वाली है। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा, बहुत प्रकार के स्टेटस जो है लगातार शो हो रहे हैं, जैसे कि response pending by P F M S, U I D enable को लेकर या नेवर इनेबल को लेकर। और साथ में मैं बता दूं कि बेनिफिशरी से रिलेटेड जितने भी हैं, बैंक रिलेटेड प्रॉब्लम या जिन लोगों का response pending by P F, response pending by district scholarship committee show हो रहा है, उन सभी के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि समाज कल्याण ने क्या बताया कि इन स्टेटस वालों को स्कॉलरशिप कब तक आएगा, इसके बारे में भी मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। और कल मैंने जैसे कि आप लोगों को बहुत सारे वीडियो के माध्यम से पी एफ एम एस के थ्रू भी बताया था, you I D never enable क्या होता है और जिन लोगों का स्टेटस अभी तक वेरीफाई नहीं हुआ है उनके बारे में भी मैंने इस वीडियो में बताया है। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप लोग से एक रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब लाइक बिल्कुल भी मत करें जब तक कि वीडियो आपको अच्छा ना लगे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट स्टार्टेड। फ्रेंड, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि 26 लाख विद्यार्थियों के खाते में जल्द भेजी जाएगी छात्रवृत्ति, शुल्क प्रतियोजना में भुगतान की तैयारी पूरी। तो यहाँ पे सभी लोगों के जिन जिन लोगों का स्टेटस वेरीफाई हो गया उन लोगों के लिए बल्ले बल्ले है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 26 लाख विद्यार्थियों के खाते में जो है जल्द भेजी जाने वाली है स्कॉलरशिप। प्रदेश में 26 लाख विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति योजना के तहत भुगतान की तैयारी पूरी कर ली गई है और इनके खातों में रकम भेजने के लिए संबंधित डेटा की जांच लगभग पूरी हो चुकी है। यानी जिन जिन लोगों का अभी तक स्टेटस वेरीफाई नहीं हुआ था, मैंने आपको बताया था कि 10 मार्च के बाद से सभी लोगों का स्टेटस जो है वेरीफाई होना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि सभी जितने भी कर्मचारी थे अभी इलेक्शन प्रक्रिया में लगे हुए थे, यानी चुनाव प्रक्रिया में लगे हुए थे। जैसे ही चुनाव का रिजल्ट आ गया, अब सब कुछ एकदम अपने तरीके से सुचारू रूप से चलने लगा। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि सभी तरह के जितने भी थे उन लोगों का क्या होने लगा, डेटा जो है वेरीफाई होने लगा है। जांच लगभग सबकी पूरी हो चुकी है और जिन लोगों की डेटा में कुछ भी करेक्शन है उनको लिए पहले ही बता दिया गया था या रिजेक्ट कर दिया जा रहा है। प्रदेश सरकार ढाई लाख रुपए ढाई लाख रुपए तक आय वाले एस सी एस टी परिवारों को, दो लाख रुपए तक आय वाले अन्य वर्गों के परिवारों के विद्यार्थियों को यू उक्त योजना का लाभ देगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एस टी एस टी परिवार दो लाख रुपए तक आय वाले जितने भी हैं और इन लोगों को जो है इस योजना का लाभ मिलने वाला है।
इस बार कोरोना संकट को देखते हुए भुगतान के तीन चरण चलाए जाएंगे। तो मैंने पहले भी कहा था कि इस बार किसी की जो है स्कॉलरशिप रुकने वाली नहीं है, यानी तीन चरण सरकार चलाएगी और तीनों बार में जो है जिन लोगों का स्कॉलरशिप नहीं आया उन सभी का इस बार जो है भुगतान एक एक बार जरूर किया जाएगा। तीसरे व अंतिम चरण के तहत भुगतान के लिए आवश्यक कार्रवाई की जा रही है। समाज कल्याण विभाग का कहना है कि पहले दो चरणों में करीब 25 लाख विद्यार्थियों की योजनाओं का लाभ दिया जा चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो चरणों में लगभग जो है 25 लाख विद्यार्थियों को योजना का लाभ मिल चुका है। तीसरे चरण में जो है 26 लाख विद्यार्थियों को और भुगतान होना है। इनका डेटा पोर्टल पर मिल चुका है, जांच की प्रक्रिया भी पूरी कर ली गई है। थोड़ा बहुत जो डेटा रह गया है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी भी बहुत सारे स्टूडेंटों का जो है current status pending at district scholarship committee लगभग दो ढाई महीने से शो कर रहा है। तो उन लोगों का भी यहाँ पे देख सकते हैं कि जांच की प्रक्रिया पूरी कर ली गई है। थोड़ा बहुत जो डेटा रह गया यानी कुछ लोगों का जो है यानी अभी भी काफ़ी स्टूडेंटों का डेटा जो है वेरीफाई होना बाकी रह गया, उन्हीं के बारे में बता रहा है, उसकी भी जांच शीघ्र कर ली जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि उसकी भी जांच जल्दी से कर ली जाएगी, उसके बाद उनका भी डेटा वेरीफाई हो जाएगा। इसके बाद उनके खातों में राशि भेज दी जाएगी। आगे आपको देख ही सकते हैं सभी लोग कि उसके बाद क्या हो जाएगा, उसके बाद जो है राशि जो है उनके खातों में भेज दी जाएगी। सभी विद्यार्थियों से अपील की गई है कि यह ज़रूर चेक कर ले कि उनके खातों खाते जो है चालू हालत में हो, ऐसा ना होने पर पेमेंट अटक जाता है। तो दोस्तों आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, मैं बार बार कर रहा हूँ कि जो भी लोग अपना बैंक डिटेल्स दिए हैं यानी जो आपके सबसे पुराने भी बैंक है उनको भी जाके आप देख लीजिए, क्योंकि पिछली बार ऐसा ही हुआ था। आप जिस बैंक अकाउंट का मतलब अपने स्कॉलरशिप फॉर्म में दिया था उसमें ना आके जो आपका सबसे पुराना खाता है यानी जिसमें ट्रांजैक्शन सबसे ज़्यादा हुए हैं उसी में आए थे। तो आपसे यही रिक्वेस्ट है कि जो भी आप लोगों ने खाता दिया है तो उसको एक बार जाके चेक कर लीजिए, बैंक बैंक में जाकर कि आधार कार्ड आपका अपडेट है, केवाईसी अपडेट है, या फिर आपने थंब लगा दिया है कि नहीं, ये सारे जितने भी हैं आप इसको पैन कार्ड लगा दीजिए। अगर आपका पचास हज़ार ऊपर से अमाउंट है या उसके आसपास है तो आप लोग पैन कार्ड भी अटैच करा दीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, अब मैं बात करने वाला हूँ जो जो स्टेटस आप लोगों ने अभी तक ग्रुप नहीं ज्वाइन किया है तो नीचे जो है TELEGRAM CHANNEL का ग्रुप है और वहाँ से जाके अपने सारे डाउट भी पूछ सकते हैं, उसमें बहुत सारे मेंबर जुड़े हुए हैं और साथ में नीचे whatsapp group भी है, वहाँ पे भी जाके आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि कल के डेट में यानी 10 मार्च 2022 को जो है आपको स्टेटस वेरीफाई देखने को मिल सकता है। तो जिन लोगों का अभी तक स्टेटस वेरीफाई नहीं हुआ है वो लोग एक बार अपना जो है स्टेटस ज़रूर चेक कर ले, क्योंकि 10 मार्च 2022 को जो है स्टेटस लगातार यहाँ पे वेरीफाई हुए हैं। दोस्तों ये आपको देखने को मिल रहा होगा रिस्पॉन्स पेंडिंग बाय पीएफएमएस। तो मैंने आपको बता दिया कि आप लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर फिलहाल ये दो तीन महीने से जिन लोगों को मैं अभी भी लिख रहा होगा रिस्पॉन्ड पेंडिंग बाई PFMS, अगर आप जाके बैंक से अपना आधार केवाईसी और पैन कार्ड अटैच करा दिया होगा तो आपका ये जो है अपने आप उसके बाद जो करंट स्टेटस अगर आपने देखा होगा तो verify recommended by district scholarship committee show हो रहा है। तो क्यों हो रहा है? क्योंकि आपने अपडेट करा लिया है, यहाँ अभी नहीं हुआ है, लेकिन आपका जो है ये अपडेट हो गया है, तभी यहाँ पे आपका वेरीफाई हो गया है। ठीक है, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपकी स्कॉलरशिप आएगी, वरना ये वेरीफाई नहीं होता। इन भाई साहब के लिए भी मैंने बताया था कि अगर इस तरीके का स्टेटस शो हो रहा है तो आपको क्या करना है। मैंने आपको बताया था कि इसमें क्या करना पड़ेगा, आपको जो है अपनी जो जो यहाँ बोल रहा है UP board, ICSE board, high school roll number, यानी हाई स्कूल की आपको क्या ले जानी थी, अपनी जो है मार्कशीट की फ़ोटोकॉपी ले गए होते और साथ में एक अप्लीकेशन लिख दिए होते और करेंट स्टेटस का एक जो है फ़ोटोकॉपी ले जाके आपको समाज कल्याण ऑफिस में जमा कर देते, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती। दोस्तों जैसे कि मैंने बताया कि बहुत सारे लोगों का अभी भी डेटा जो है वेरीफाई नहीं हुआ था, जैसा कि आप लोगों ने देखा जिस आर्टिकल मैंने पढ़ा उसमें पेंडिंग है डिस्ट्रिक्ट स्कॉलरशिप कमेटी, जिन लोगों का अभी भी शो हो रहा है, मैंने बताया कि उन लोगों का अभी भी कह रहा है कि शीघ्र ही जल्द से वेरीफाई कर दिया जाएगा। तो इन लोगों को घबराने की भी ज़रूरत नहीं है। और जिन लोगों का पेंडिंग बाई PFMS है, अगर उन्होंने बैंक जाके ये सारे काम करा लिए हैं तो उनको भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, वो बाद में आपका अपडेट हो जाएगा।